तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें बेसिकली क्या करते हैं, find the value of acceleration due to gravity. The value of acceleration due to gravity at the earth surface 9.8 है। तो चलो, ये अर्थ का सरफेस है, डॉट डॉट डॉट, ये अर्थ है अपनी, और इस पे जी की वैल्यू 9.8 है और ये अपनी अर्थ है, दिस इज़ द अर्थ, और अर्थ का मास एम है, अर्थ की रेडियस आर है। अब मैं ऊपर जा रहा हूँ, तो मैं ऊपर जा रहा हूँ तो जी की वैल्यू कम होती है भाई। तो ये एक पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पे मैं आ गया। तो ये जो हाइट है, हाउ मच दिस हाइट, ये हाइट कितनी होनी चाहिए ये पूछ रहे हैं, हाउ मच दिस हाइट, कि यहाँ पर जो जी की वैल्यू वो जी डैश वो 4.9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही बची रहे। तो इस हाइट की वैल्यू अब देखो, ये जो है काफ़ी कम आया है ना, जी की वैल्यू में काफ़ी कमी हो गई है। तो ऊपर जाने से जी की वैल्यू घटती है और बहुत पास होते हैं तो दूसरा फार्मूला यूज करते हैं, और बहुत ज़्यादा कम होता है तो उसके लिए G dash is equal to G R और आर प्लस एच का होल स्क्वायर वाला फार्मूला यूज करते हैं, जबकि काफ़ी कमी होता है। स्मॉल डिक्रीज के लिए, स्मॉल कमी के लिए G dash equal to G one minus two H upon R वाला फार्मूला यूज करते हैं। आई होप कि आपको पता होगा। तो अभी मैं ये लगाऊंगा, तो जी डैश इज इक्वल टू ये 4.9, 4.9 और 9.8, तो ये आर और आर प्लस एच का होल का स्क्वायर। तो फाइनली ये पॉइंट अगर तुम देखोगे तो ये आ जाएगा one by two under root और ये आ जाएगा आर और आर प्लस एच। इसको सॉल्व करो भाई, तो आर प्लस एच इसको जब फाइनली सॉल्व करोगे तो देखो कितना लग मिल जाता है। तो one by root two is equal to R और आर प्लस एच। इसका मतलब ये हुआ कि root two R is equal to R plus H. इसका मतलब ये हुआ एच की वैल्यू आ जाएगी root two R minus R, ठीक है। तो ये, ये जो है वो रूट टू और minus one is equal to R, और ये तो ये वाली जो चीज़ है ये यहाँ से, तो बेसिकली ये जो हाइट है इसी की हमें कैलकुलेशन करनी थी, लेकिन ये हाइट जो है वो रूट टू की जो वैल्यू है वो वन पॉइंट फोर वन फोर और माइनस वन, और रेडियस की वैल्यू यहाँ से मल्टीप्लाई कर दूँ तो रेडियस कितना है सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर सिक्स, तो सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर फोर, तो जो ये हाइट एच आ जाएगा तो ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट फोर इंटू ये आ जाएगा point four one four into ten की पावर सिक्स। तो फाइनली इसको सॉल्व कर लोगे तो वो टू पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर आ जाएगा, क्योंकि हम लोग मीटर में ही लिए थे। तो इस हिसाब से हमारा ए ऑप्शन मैच कर गया है। Thanks for watching this video.